दोस्तों, कोई बोल रहा है कि मैंने एक करोड़ रुपए कमाया है और सिर्फ पाँच हज़ार रुपये में आपको Dropshipping सिखा दूंगा। कोई इंसान बोलता है मैंने पाँच करोड़ रुपए कमाए हैं और सिर्फ दो हज़ार रुपये के अंदर आपको Dropshipping सिखा दूंगा। मार्केट में जितने लोग Dropshipping कर नहीं रहे हैं उससे ज़्यादा लोग Dropshipping सिखा रहे हैं। आखिर में ऐसा है क्या और क्यों ये दिखा रहे हैं? क्या फिगर्स ये दिखाते हैं? क्या वो फिगर्स सही होते हैं कि नहीं होते हैं? कभी आपने देखा है? कभी चेक किया है? मैं आपको reality बताता हूँ एक्चुअल में होता है क्या। आज इस वीडियो में मैं आप सभी को Dropshipping की reality बताऊंगा, क्या चीज़ आपको नहीं दिखती है वो समझाऊंगा। Dropshipping एक सक्सेसफुल बिजनेस है, उसमें क्या चीज़ प्रॉफिटेबली किया जाता है उसके बारे में बात करेंगे। और आज इस वीडियो में हम High-Ticket Dropshipping के बारे में बात करेंगे, जिससे आप अगर चालू कर रहे हैं तो आप सक्सेसफुली प्रॉफिटेबली अपना Dropshipping का बिजनेस बना सकते हो और ना ही बाकियों की तरह आप अपने जेब से पैसा निकाल के फेसबुक, शॉपिफाई, सप्लायर और शिपिंग कंपनीज को खाली पे करते रहोगे। reality ये है कि आज 95% लोग जो Dropshipping चालू करते हैं वो फेल हो जाते हैं, वो लॉस में जाते हैं और उसके बाद वो लॉस में जाने के बाद Dropshipping छोड़ देते हैं। रीज़न क्या है सबसे बड़ा? रीज़न ये नहीं है कि Dropshipping एक प्रॉफिटेबल बिजनेस नहीं है। रीज़न ये है कि जो उनको सिखाते हैं वो उनको ये सिखाते हैं कि आप इजीली चालू कर सकते हो। वो उनको वेबसाइट बनाना सिखाते हैं, प्रोडक्ट इंपोर्ट करना सिखाते हैं, बेसिक कैलकुलेशंस वगैरह सिखाते हैं, फेसबुक में ऐड चलाना सिखाते हैं। ये सारी चीज़ें तो बहुत अच्छी है, ये कोई भी इंसान यूट्यूब में भी सीख सकता है। लेकिन सबसे बड़ी दिक्कत क्या होती है पता है? वो ये नहीं सिखाते कि आपका माइंडसेट क्या होना चाहिए और वो ये नहीं बता सकते कि कितना पैसा होने के बाद ही Dropshipping चालू किया जाना चाहिए। अगर वो डे वन से ये चीज़ बोल दी है ना कि अगर आपके पास पाँच लाख रुपए नहीं है तो Dropshipping मत चालू कीजिए, तो वो बंदा ही उनका कोर्स नहीं खरीदेगा। लेकिन वो यही कहते हैं कि आप Dropshipping चालू कर सकते हैं, वो माइंडसेट की ट्रेनिंग नहीं देते और इसी कारण 95% लोग लॉस में जाते हैं। सबसे बड़ा रीज़न ये है कि जब आप फेसबुक में पैसा स्पेंड करते हो तो फेसबुक आपको दिखाता है कि आपकी इतनी सेल आई है, एक्चुअल में आपकी सेल कम आती है। सपोज फेसबुक ने दिखाया आपकी 200 सेल्स आई है, आप जब शॉपिफाई पे देखेंगे तो आपकी सेल्स आएगी लगभग 150-160 के बीच में। सेकंड, अगर आपको सेल्स आती भी है तो उसमें बहुत सारे ऐसे परसेंटेज रहते हैं जो आरटीओ हो जाते हैं, यानी कि रिटर्न हो जाते हैं। बहुत सारी ऐसी भी सेल्स होती है 150 में बहुत सारे ऐसे भी कस्टमर्स होते हैं जो कैंसिल कर देते हैं, जो कंफर्म नहीं करते। तो एंड में जो आपके पास बचता है वो 200 में से 30 या 40 लोग ही ऐसे होते हैं जिनको प्रोडक्ट डिलीवर होता है, जिनका पैसा आपको रिसीव होता है। जितना आप इन लोग को बेच के पैसा कमाते हो उससे ज़्यादा पैसा तो आपका एड्स में चले जाता है, आरटीओ में चले जाता है, शॉपिफाई पे चले जाता है और अलग-अलग प्लेटफॉर्म्स पे चले जाता है। तो बात यह है कि क्या Dropshipping करके करोड़ों रुपए कमाया जा सकता है? दो चीज़ में बहुत डिफरेंस होता है, एक होता है रेवेन्यू और दूसरा होता है आपका प्रॉफिट।
Dropshipping करके आप स्टार्टअप्स के जैसे रेवेन्यू बहुत इंक्रीज कर सकते हो, ठीक है। आप दिखा सकते हो कि आप फेसबुक में स्पेंड करोगे आपको ऑर्डर्स भी आएंगे, लेकिन एक्चुअल में आपका प्रॉफिट मार्जिन बहुत लो होगा, तो इस पर प्रॉफिट बिल्कुल भी नहीं है। और ये मैं टिपिकल Dropshipping की बात कर रहा हूँ, जो लोग लो क्वालिटी प्रोडक्ट से चालू करते हैं, वही जो चाइनीज़ प्रोडक्ट आते हैं उनको सेल करते हैं, जिसका रिटर्न रेट भी हाई होता है, जो कि ब्रांडेड भी नहीं होता है, उस केस में ये चीज़ हर किसी के साथ होती है। और अगर यहीं पे अगर आपके पास बहुत बड़े लेवल पे इन्वेस्टमेंट है तो आप क्या करते हो, प्रोडक्ट की क्वांटिटी अपने पास खुद खरीद के रखते हो। प्रोडक्ट की क्वांटिटी आपके पास होती है, यानी कि प्रोडक्ट बहुत कम प्राइस में होता है। जो प्रोडक्ट आपको Dropshipping में सौ रुपये का पड़ रहा है, वो जब आप क्वांटिटी पे खरीदते हो तो सेम प्रोडक्ट आपको तीस रुपये में पड़ेगा। जब आप तीस रुपये का वो प्रोडक्ट लेते हो और उसको बेचते हो, तब एक्चुअल में आपको वहाँ पे प्रॉफिट बचता है। तो ये केस में तो आपका इन्वेस्टमेंट आ गया, और आप में से ज़्यादातर लोग यही देख रहे हैं कि बिना इन्वेस्टमेंट की किस तरीके से चालू किया जा सकता है। अगर आपको Dropshipping Business आप चालू कर रहे हो और आपका इन्वेस्टमेंट ही है दो लाख रुपए के अंदर का, तब आपके लिए जो नॉर्मल Dropshipping है ये सही नहीं है। आपको यहाँ पे Dropshipping ज़रूर करना है, लेकिन इस तरीके से Dropshipping नहीं करना है, आपको उसमें प्रॉफिट नहीं होगा। आप चाहो तो खुद ट्राई करके देख सकते हो, या फिर यूट्यूब में बहुत सारे लोग के एक्सपीरियंसेस है वो भी जाके देख सकते हो। अब बात करते हैं कि आखिर क्या चीज़ प्रॉफिटेबली चलती है, किसमें आप ज़्यादा पैसा कमा सकते हो। तो ये चीज़ होती है दोस्तों High Ticket Dropshipping, यानी कि कोई भी ऐसा प्रोडक्ट जो कि हाई टिकट का हो, जिसको आप नॉर्मल ecommerce के तरीके से ना बेचो। कस्टमर आए आपकी वेबसाइट पे, वो उस प्रोडक्ट को देखे, आपको उस प्रोडक्ट को बेच के मिनिमम टू थाउजेंड रुपीज़ का बेनिफिट होना चाहिए। कई लोग इसको कम में भी करते हैं, लेकिन मैं सबको ये रिकमेंड करता हूँ कि दो हज़ार रुपये का आपको प्रॉफिट होना चाहिए। तो इसमें क्या होता है, आप अपनी खुद की वेबसाइट बनाते हो। वेबसाइट बनाने के बाद सेम जो एडवर्टीजमेंट का तरीका है वो आप सेम यूज़ करते हो। मैं फेसबुक से ज़्यादा प्रेफर करता हूँ कि आप गूगल पे ऐड करो। रीज़न क्या है, फेसबुक पे आप एंगेज करते हो, लोग जो आते हैं ना वो लो क्वालिटी के आते हैं, और वही गूगल पे जो लोग आते हैं, गूगल या यूट्यूब पे, वो सर्च करके आते हैं, तो वो बहुत हाई क्वालिटी के होते हैं। वो खुद ही आपके पास आते हैं, वो खुद ही सर्च करते करते आते हैं, वो खुद ही सेल्फ इंटरेस्टेड रहते हैं, तो इसीलिए उनको खरीदना होता है और आपकी और उनकी डील होती है। अब इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि आपको इनके साथ कम्युनिकेशन यानी कि बातचीत करना पड़ेगा। चाहो तो इसका चैट बॉट भी बना सकते हो, आज की डेट में वो भी बहुत आसान हो गया है। चाहो तो फॉरेन क्लाइंट के साथ भी easily high ticket drop shipping कर सकते हो, इंडियन क्लाइंट्स के भी साथ कर रहे हो तो बहुत अच्छे से डील क्रैक कर सकते हो। पुराने ज़माने से भी लोग Dropshipping करते आ रहे हैं, जिसको हम ट्रेडिंग बोलते हैं नॉर्मली, लेकिन अब यही चीज़ ऑनलाइन भी होती है और ऑनलाइन आप उसको स्ट्रक्चर्ड तरीके से करोगे तो आप स्केल कर सकते हो और अपनी खुद की सेल्स टीम भी पूरी प्रॉपर बना सकते हो। तो इसमें क्या होता है कि आप एक वेबसाइट बनाते हो जो कि कुछ इस तरीके की दिखती है। इस वेबसाइट पे बंदा कोई भी आपके प्रोडक्ट पे जाता है तो वो सीधा देखता है कि वहाँ पे कनेक्ट ऑन WhatsApp का बटन है।
वहाँ पे वो कनेक्ट ऑन WhatsApp करता है या फिर इंक्वायरी करता है। वो इंक्वायरी पे क्लिक करते हैं तो इंक्वायरी फॉर्म खुल जाता है। अगर कनेक्ट ऑन WhatsApp पे क्लिक करते हैं तो सीधा वो WhatsApp पे रिडायरेक्ट हो जाता है। चाहे तो आप ऑप्शन ये भी दे सकते हो यहाँ पे ऐड टू कार्ट का, लेकिन ऐड टू कार्ट दोगे तो डायरेक्टली इतनी बड़ी सेल्स होती नहीं है यूजुअली। लोग पहले बातचीत करते हैं और उसके बाद सेल्स होती है। तो मैं यही रिकमेंड करता हूँ कि कस्टमर को ज़्यादा कंफ्यूज नहीं करते, उनको एक ही बटन देते हैं, या तो इंक्वायरी नाउ या तो कनेक्ट ऑन WhatsApp. एक बार कस्टमर कनेक्ट होता है WhatsApp पे तो वो हमारे WhatsApp एपीआई पे आ जाता है, यानी कि हमारे कुछ इस तरीके का हमारा डैशबोर्ड है WhatsApp एपीआई का, इस पे आ जाता है। इस पे हमने प्रॉपर पूरा चैटबॉट लगा के रखा हुआ है। अब जैसे कोई भी कस्टमर आया, ऑटोमेटिकली हमारे तरफ से उसको एक वेलकम मैसेज चले जाता है। तो ये फर्स्ट मैसेज चले गया उनको। यहाँ से वो लिस्ट में से सेलेक्ट कर सकता है कि उसको क्या चीज़ करना है, क्या उसका बजट है, क्या उसका नाम है, क्या उसका एड्रेस है, क्या चीज़ है। ये सारी चीज़ें आप WhatsApp चैटबॉट में सेट करके रख सकते हो ताकि आपका पूरा जो डेटा है ये कलेक्ट होते जाए। ये हर एक चीज़ WhatsApp एपीआई पे पॉसिबल है। अब होता है कि एक कस्टमर्स जो क्लाइंट्स है ये आपसे बात करेंगे, आपसे प्राइस लेंगे, रेट लेंगे, आपसे पूछेंगे, सारी चीज़ें करेंगे, लेकिन हो सकता है आपसे ख़रीदे ना। बट ये भी एक ऑप्शन है कि अगर वो एक बार WhatsApp पे आपके पास आ गए तब होती है WhatsApp पे रीटारगेटिंग। WhatsApp पे अगर आप ये पाँच लेवल की रीटारगेटिंग कर लिए तो 110% अगर कोई इंटरेस्टेड कस्टमर है तो वो कन्वर्ट हो जाता है। अब ये पांच लेवल की रीटारगेटिंग क्या होती है वो भी मैं आपको समझाऊंगा, और ये भी समझाऊंगा कि किस तरीके से आपके पास जितनी भी लीड्स आई है WhatsApp पे उनको बल्क में WhatsApp करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको स्ट्रैटेजी बताता हूँ रीटारगेटिंग की, और उसके बाद बताता हूँ कि बल्क में WhatsApp मैसेज किस तरीके से करना है ताकि आप ये high ticket drop shipping successfully कर पाएँ। जो सबसे पहला मैसेज आपकी तरफ से कस्टमर को जाता है वो होता है आपका एक पूरा फुल प्रोडक्ट का कैटलॉग, जिसमें आपके जितने भी प्रोडक्ट्स हैं वो सारे प्रोडक्ट मेंशन्ड होते हैं, और कस्टमर को जब वो मिलता है तो वो स्क्रॉल करके जिस प्रोडक्ट पे इंटरेस्टेड था उसके अलावा भी अगर किसी प्रोडक्ट पे इंटरेस्टेड है तो वो खोल के देख लेता है, और अगर सेल होनी है तो कई बार वहीं से ही आ भी जाता है। तो ये पीडीएफ कैटलॉग के रूप में आप ऑटोमेटिकली अपने कस्टमर को भेज सकते हो। जिस दिन कस्टमर आया उसके सात दिन बाद ये वाला मैसेज उनको चले जाएगा। अगर सपोज कस्टमर वापस आपसे कनेक्ट नहीं हुआ है, दूसरी बार उनको मैसेज भेजेंगे आपके कस्टमर की फीडबैक का या टेस्टिमोनियल का, एक पॉजिटिव फीडबैक की अगर एक वीडियो हो या फिर एक पॉजिटिव टेस्टिमोनियल का अगर WhatsApp पे स्क्रीनशॉट हो, वीडियो ज़्यादा प्रेफर करेंगे। अगर ये हो तो उनको वो सेंड करेंगे, उससे क्या होगा उनको समझ आएगा कि अच्छा इन्होंने ये प्रोडक्ट खरीदा है, इनको अच्छा एक्सपीरियंस हुआ, तो उसको भी मोटिवेशन मिलेगी और वो भी खरीदेगा। अक्सर लोग ये जो सेकेंड लेवल है यहाँ पे प्रोडक्ट खरीद लेते हैं क्योंकि उनको पता चल जाता है कि आपका जो प्रोडक्ट है ट्रस्टेड है, वो आपका टेस्टिमोनियल देखते हैं और उस टेस्टिमोनियल पे बिलीव करके ट्रस्ट करके आपका प्रोडक्ट बिक जाता है। तीसरा जो ऑप्शन होता है, अगर कोई जब भी नहीं खरीद रहा है प्रोडक्ट तो कहीं ना कहीं आपका प्राइस ज़्यादा लग रहा है उसको, कहीं ना कहीं मार्केट में कोई और ऑप्शंस मिल रहे हैं उसको, या उतना ज़्यादा इंटरेस्टेड नहीं है। तीसरा ऑप्शन ये है कि उनको ऑफर दिया जाए। ऑफर मतलब एक ऐसा ऑफर जहाँ पे उनको कोई डिस्काउंट ऑफर हो, या फिर ऐसा कोई ऑफर हो कि अगर आप ये प्रोडक्ट खरीद रहे हो तो उसके साथ आपको ये चीज़ हम फ्री में देते हैं।
ये एक ऑफर अगर आता है तो यहाँ पे सेल्स होने की संभावना बढ़ जाती है अगर प्राइस का इशू होता है तो। उसके बाद होता है फोमो। फोमो मतलब अगर किसी को ऐसा है कि ख़रीद लेंगे, आज नहीं कल ख़रीद लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, किसी को अर्जेंसी नहीं है, उनको प्राइस भी ठीक है, सब चीज़ ओके है, लेकिन अभी नहीं खरीद रहे हैं, तो इसके लिए हम फोमो क्रिएट करते हैं। फोमो मतलब होता है फियर ऑफ मिसिंग आउट, मतलब उनको डर लग जाएगा कि यार लिमिटेड स्टॉक ही खाली अवेलेबल है। हम उनको ये मैसेज भेजेंगे कि ओनली थ्री पीसेज लेफ्ट, उनको समझ आ जाएगा कि यार कम पीसेज लेफ्ट है, अगर मुझे खरीदना है तो मुझे अभी बात करना है, अभी पेमेंट करना है। तो ये फोमो क्रिएट होता है। अक्सर जहाँ फोमो क्रिएट होता है वहाँ लोग अपने जेब से पैसा निकाल के दे देते हैं, और ये क्रिएट करना भी बहुत ज़रूरी है। अगर इसके बाद में भी अगर वो इंसान नहीं आता है आपके पास, तब उसको ये बताना ज़रूरी है कि आपका जो प्रोडक्ट है ये ओवर हो चुका है, अगर आप नेक्स्ट बैच में बुक कराना चाहते हैं तो अभी करा लीजिए। फिर हम एक ऐसा मैसेज सेंड करेंगे जहाँ पे लिखेंगे स्टॉक ओवर, मतलब कि पूरा प्रोडक्ट ख़त्म हो चुका है, ताकि उनको फील हो यार ये खाली बताने के लिए नहीं बता रहे थे, एक्चुअल में इनका स्टॉक ओवर हो चुका है। और फिर अगर किसी को प्री बुक करना है पहले से, तब वो कॉन्टैक्ट करें। अगर वो सच में इंटरेस्टेड होंगे तो आपके पास प्री बुक कराने के लिए ज़रूर आएंगे। जब आप प्री बुकिंग करोगे उसी समय बता देना कि ये स्टॉक पे आ रहा है प्रोडक्ट, और फिर एक दो दिन बाद आप डील क्लोज कर सकते हो। ये पांच लेवल की अगर आपके पास कॉन्वर्जेशन हो गई तो आप इजीली WhatsApp पे बड़े से बड़े क्लाइंट को क्लोज कर सकते हो। और ये होती है ब्रांडेड Dropshipping. ये ऐसी चीज़ होती है जिसमें आपको एफर्ट करना पड़ता है, लेकिन इस एफर्ट के पीछे आपको उतनी रेवेन्यू जनरेट होती है। इस एफर्ट के पीछे आप एक सेल्स टीम क्रिएट कर सकते हैं। इस एफर्ट के पीछे आप खुद ही बड़े से बड़ा ऑर्डर्स ले सकते हैं। जो लोग ऐसा बोलते हैं कि हम पूरा ऑटोमेशन पे अकेले काम करके Dropshipping से लाखों करोड़ों रुपए कमा लिए, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। ऐसा स्पेसिफिक केसेस में होता है जिनको डिजिटल मार्केटिंग बहुत अच्छे से आती है, लेकिन जब आपको डिजिटल मार्केटिंग उतने अच्छे से नहीं आ रही है, आप लीड जनरेशन कैंपेन ही अच्छे से नहीं चला पा रहे हैं, आप बेसिक चीज़ें ही अच्छे से नहीं कर पा रहे हैं, उस केस में आप Dropshipping में अपना एक लाख दो लाख रुपए जो आप इन्वेस्ट करते हो वो पूरा का पूरा डूब जाता है। मुझे लगता है कि before starting fully automated dropshipping business you should actually start with this, ताकि आप कस्टमर से वन ऑन वन कन्वर्सेशन कर सको, आप उसकी प्रॉब्लम समझ सको। अगर आप कस्टमर की प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे हो, अगर आप एक सही प्रोडक्ट उसको डिलीवर कर रहे हो, अगर कस्टमर सेटिस्फाइड है, आपका और कस्टमर का अच्छा रिलेशनशिप बन रहा है, आपका बिजनेस वहाँ से डेवलप होना शुरू हो जाएगा। ना कि Dropshipping के तरीके से जहाँ पे आपको कस्टमर से कोई मतलब नहीं है, आपको प्रोडक्ट से कोई मतलब नहीं है, आपको मतलब है सिर्फ पैसे से। ऐसे बिजनेस नहीं बनता। ये सिर्फ दिखाने के लिए अच्छा है, कोर्स सेल करने के लिए अच्छा है, लेकिन एक्चुअल में बिजनेस बनाने के लिए सही नहीं है।
आई होप मैंने जो जो चीज़ें बताई वो आपको अच्छे से समझ आई होगी। अगर आप ये High-Ticket Dropshipping के बारे में और समझना चाहते हैं, वेबसाइट बनवाना चाहते हैं या प्रोडक्ट सर्च कर रहे हैं, प्रोडक्ट आपको नहीं मिल पा रहा है, आप हमको इस नंबर पे हमारी वेबसाइट पे कांटेक्ट कर सकते हैं। हम आपकी पूरी हेल्प करेंगे टेक्नोलॉजी से, मार्केटिंग से, प्रोडक्ट से आपका high ticket dropshipping business start करने के लिए। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो अगेन वीडियो को लाइक करना और जिस भी पर्सन को इस वीडियो की ज़रूरत है उनके साथ ये वीडियो शेयर ज़रूर करना। मिलते हैं अगली वीडियो में।